मेरा नाम प्रोफेसर मैनेजर पांडे है। मैं जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के भारतीय भाषा केंद्र में प्रोफेसर और अध्यक्ष रहा हूँ। आज e-PG Pathshala के जिस प्रश्न पत्र के बारे में मुझे बात करनी है उसका नाम है समकालीन साहित्य चिंतन। इस पाठ के अध्ययन के बाद आप लोग निम्नांकित बातों को जान सकेंगे। एक तो साहित्य का समाजशास्त्र और मनोविज्ञान के बीच संबंध। दूसरा, रचनाकारों की सामाजिक चेतना को समझ पाएँगे। तीसरा, रूप और अंतर्वस्तु का संबंध समझ पाएँगे। चौथा, लोकप्रिय साहित्य के संबंध में lowenthal का मत जान पाएँगे। आज जिस विषय पर मैं बात करना चाहता हूँ वह प्रसिद्ध जर्मन साहित्य के समाजशास्त्री Leo lowenthal के साहित्य के समाजशास्त्र संबंधी चिंतन और लेखन से जुड़ा हूँ। Leo lowenthal जर्मनी के फ्रैंकफुर्त सामाजिक संस्थान के सदस्य थे। संस्थान में वे 1926 में गए।
फ्रैंकफर्ट समुदाय के चिंतकों में चार पाँच नाम बहुत प्रमुख हैं। उनमें लियो lowenthal के अलावा एक है अडोर्नो, दूसरे हैं हर्बर्ट मार्कुस। इसमें एडोर्नो मुख्य रूप से सौंदर्य शास्त्री थे और उन्होंने सौंदर्य शास्त्र पर पूरा एक ग्रंथ लिखा है। इसके अलावे संगीत के बारे में उनकी किताबें हैं। हर्बर्ट मार्कुस एक जाने माने विचारक हैं। उनकी अनेक महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं। एक उनकी बड़ी चर्चित किताब है वन डायमेंशनल मैन। लेकिन सीधे साहित्य से और उसकी रचनाओं से और उसकी समस्याओं से जुड़े हुए विचारक लियो lowenthal ही है। लियो lowenthal का चिंतन और लेखन काल बहुत लंबा है। उन्होंने 1926 से लिखना शुरू किया और मेरे सामने उनका एक उन्नीस सौ सतासी का लेख साहित्य के समाज शास्त्र पर मौजूद है, जिसमें उन्होंने लगभग अपने 50 वर्षों के चिंतन और लेखन और दृष्टिकोण का सारांश दिया है। संभव हुआ तो अंत में उसकी एक दो बातों की चर्चा आपसे मैं करूँगा। लियो lowenthal ने विशेष रूप से उपन्यासों के विवेचन विश्लेषण का काम किया है। उन्होंने सोलहवीं सदी, सत्रहवीं सदी और उन्नीसवीं सदी के लेखकों के बारे में विशेष रूप से, जैसा मैंने आपसे कहा, उपन्यासकारों के बारे में लिखा है विस्तार से। अब जैसे उन्होंने स्पेनिश उपन्यासकार सार्वेंतीज के विश्व प्रसिद्ध उपन्यास दान की खोते पर लिखा है। इसके साथ ही शेक्सपियर के नाटकों पर लिखा है। आप लोग शेक्सपियर को जानते होंगे, जो अंग्रेज़ी के महान नाटककार हैं। उन्होंने जर्मन साहित्यकार गीटे या जिनको गोएथे भी कहा जाता है, उन पर लिखा है। और साथ ही रूसी उपन्यासकार दास्तोवस्की पर भी लिखा है। उनकी प्रमुख पुस्तकें हैं साहित्य और मनुष्य की परिकल्पना। दूसरी किताब है साहित्य, लोकप्रिय साहित्य और समाज। और तीसरी किताब है कथा की कला। ये सब उनके निबंधों के संग्रह हैं। ये ध्यान रखिए कि मैं नाम हिंदी में बता रहा हूँ, लेकिन ये सारी किताबें अंग्रेज़ी में ही उपलब्ध है, हिंदी में नहीं। lowenthal के लेखन की एक विशेषता ये है कि उन्होंने समकालीन साहित्य पर नहीं लिखा है, बल्कि जैसा मैंने आपसे कहा कि उन्होंने सोलहवीं सदी से लेकर उन्नीसवीं सदी के यूरोपीय लेखकों के बारे में विस्तार से लिखा है। उन्होंने समकालीन साहित्य पर न लिखने का एक कारण अपने एक साक्षात्कार या इंटरव्यू में बताया है। lowenthal ने कहा है कि मैं पुराने ढंग का समाज वैज्ञानिक और साहित्य चिंतक हूँ। मैं आज भी आधुनिक साहित्य के बारे में समाजशास्त्रीय बयान देने की हिम्मत नहीं कर पाता।
इसके दो कारण उनके अनुसार। पहला कारण तो यही है कि समकालीन साहित्य अब भी इतिहास की कसौटी पर खरा नहीं उतरा है। और दूसरा कारण उन्होंने बताया है कि दूसरा कारण समाजशास्त्रीय है, मतलब समाजशास्त्रीय दृष्टि और पद्धति के अनुसार समकालीन साहित्य की चिंता चर्चा थोड़ी मुश्किल है। अब आपको लगेगा कि समकालीन साहित्य की चिंता चर्चा मुश्किल क्यों है? तो असल में जो lowenthal की दृष्टि है, उस समाजशास्त्रीय दृष्टि, उसका एक पक्ष ये है कि वे किसी भी रचना के बारे में बात करते समय उस रचना के पाठकों की प्रतिक्रियाओं, उन पाठकों के बोध के स्वरूप, रचना के उनके ग्रहण की स्थिति और रचना के बारे में उनके अनुभवों को भी ध्यान में रखते हैं। अब समकालीन साहित्य के बारे में यह सब संभव नहीं है, इसीलिए उन्होंने यह कहा कि समकालीन साहित्य के विश्लेषण से मेरे बचने का कारण समाजशास्त्री है। आइए संक्षेप में हम ये देखें कि lowenthal की साहित्य की अवधारणा क्या है, वो साहित्य को क्या समझते हैं और किस तरह साहित्य का विवेचन विश्लेषण करते हैं। असल में वैसे तो साहित्य के पूरे समाज शास्त्र का लक्ष्य है साहित्य की सामाजिकता की व्याख्या करना। यही लक्ष्य lowenthal के सामने भी था। इस सामाजिकता की खोज में वे साहित्य के विशिष्ट स्वरूप की पहचान भी करते हैं। विशिष्ट स्वरूप का मतलब ये हुआ कि जैसे मान लीजिए कि साम-, समाज की वास्तविकताएँ, समस्याएँ, दुविधाएँ आदि आदि नाटक में जिस तरह व्यक्त होती हैं, उस तरह उपन्यास में नहीं व्यक्त होती। इसीलिए विशिष्ट रूप की पहचान ज़रूरी होती है। और वे बार बार ये कहते हैं कि साहित्य का रूप हमेशा सामाजिक होता है। lowenthal यह भी कहते हैं कि साहित्य वैयक्तिक अनुभवों का ऐतिहासिक भंडार है। मतलब आप किसी काल के किसी रचनाकार पर विचार कीजिए, आप Hindi साहित्य से भी इसको समझ सकते हैं कि प्रेमचंद की कहानियों और उनके उपन्यासों में जो समाज है, जो वास्तविकता है, जो उसकी समस्याएँ हैं, वह प्रेमचंद के समय की हैं और उनके अनुभव की हैं। इसीलिए प्रेमचंद से ये उम्मीद नहीं की जा सकती कि वे तुलसीदास की तरह क्यों नहीं लिखते या आज के किसी लेखक की तरह क्यों नहीं लिखते। और आज के किसी लेखक से भी ये उम्मीद नहीं करनी चाहिए कि वो प्रेमचंद की तरह क्यों नहीं लिखते। साहित्य में आई हुई प्रेम और प्रकृति संबंधी नितांत निजी अनुभूतियाँ भी अपने सामाजिक संदर्भ से प्रभावित रहती है। अब मैं आपके सामने प्रेम कैसे सामाजिक संदर्भों से प्रभावित होता है, इसका एक बहुत पुराना उदाहरण देना चाहता हूँ। अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक में एक प्रसंग है। दुष्यंत एक झाड़ी में छिपकर शकुंतला को देख रहे हैं और शकुंतला कण्व ऋषि के आश्रम के बगीचों में लगे फूलों को सींच रही है। दुष्यंत के मन में शकुंतला के प्रति प्रेम पैदा होता है, जो ज़ाहिर है नितांत निजी अनुभूति है। लेकिन उसके बाद उनकी चिंता यह होती है कि ये शकुंतला एक ब्राह्मण की कन्या है और मैं दुष्यंत एक क्षत्रिय हूँ, तो हम दोनों में विवाह तो हो नहीं सकता, तो प्रेम कैसे हो सकता है? अब आप देखेंगे कि यहाँ दुष्यंत की जो दुविधा है वह भारतीय समाज की संरचना में मौजूद जाति भेद से पैदा हुई दुविधा है। इसलिए मैंने कहा कि Leo lowenthal का ये कहना सही है कि प्रेम और प्रकृति की नितांत निजी अनुभूतियों में भी सामाजिक संदर्भ मौजूद रहता है। उन्होंने यह भी लिखा है कि यही कलात्मक कल्पना की विशिष्टता है। lowenthal लेखक या रचना की सामाजिक चेतना का विश्लेषण करते हुए यथार्थ की के चित्रण की तुलना में उसकी अनुभूति और उसके प्रति दृष्टि, लेखक की दृष्टि को अधिक महत्व देते हैं। वे मानते हैं कि साहित्य के पाठक को जो जीवन अनुभव मिलते हैं वे वैयक्तिक के साथ साथ सामाजिक और ऐतिहासिक भी होते हैं। यानी लेखक अपने समय की सामाजिक स्थितियों का या तो विरोध करता है या समर्थन। वह परिस्थितियों का केवल तटस्थ चित्रण वर्णन भर नहीं करता। इसी क्रम में lowenthal ने वाल्टर बेंयामिन के इस मत का विरोध किया है कि इतिहास में हमेशा विजेताओं की आवाज मुखरित होती है। ये बेंयामिन की राय है। lowenthal का कहना यह है कि सच्ची कला में प्रायः पराजितों की आवाज सुनाई पड़ती है और उनकी विजय की आकांक्षा भी व्यक्त होती है। अच्छा साहित्य lowenthal के अनुसार वही है जिसमें सामाजिक ऐतिहासिक अनुभवों की गहरी अभिव्यक्ति होती है। उन्होंने यह भी कहा है कि पूंजीवादी समाज में भी वही कला महत्वपूर्ण है जिसमें विरोध का स्वर है। कला और साहित्य के बारे में lowenthal का यह दृष्टिकोण उनके साहित्य के समाजशास्त्र में जगह-जगह व्यक्त हुआ।
lowenthal के साहित्य के समाजशास्त्र संबंधी दृष्टिकोण की एक विशेषता यह भी है कि वे समाजशास्त्र की दृष्टि से साहित्य के विश्लेषण में मनोविज्ञान के उपयोग को भी आवश्यक मानते हैं। आपको यह मालूम होगा कि मनोविज्ञान की एक शाखा का नाम है सोशियो साइकोलॉजी, माने सामाजिक मनोविज्ञान। आप चाहें तो उसे समाजशास्त्रीय मनोविज्ञान भी कह सकते हैं। इस तरह से उनका मानना है कि समाज से साहित्य के संबंध की खोज के लिए सामूहिक चेतना और व्यक्तिगत चेतना के बीच संबंधों की समझ जरूरी है। ऐसी समझ मनोविज्ञान से मिलती है। इसीलिए मनोविज्ञान साहित्य के समाजशास्त्र का सहायक है। lowenthal यथार्थवाद के समर्थक हैं। उन्होंने रचनाकारों की रचनाओं का विश्लेषण करते हुए उन साहित्यकारों की यथार्थवादी दृष्टि की भी व्याख्या की है। lowenthal यथार्थवाद के चित्रण की जगह यथार्थ के प्रति लेखकों की भावना का विवेचन करते हैं। अपने इस विचार के कारण lowenthal Spanish उपन्यासकार सर्वांतीज की लेखन पद्धति को यथार्थवादी मानते हुए भी उसके अभिप्राय को भाववादी मानते हैं। भाववादी माने आइडियलिस्ट। lowenthal का मानना है कि लेखक वस्तुओं, घटनाओं और संस्थाओं के सिर्फ यथार्थ रूप की चिंता नहीं करता, वह उन्हें मानवीय यथार्थ के रूप में ग्रहण करता है। इसलिए उसकी अभिव्यक्ति में लेखक की मान्यताएँ और अनुभूतियाँ भी शामिल रहती हैं। lowenthal के अनुसार सामाजिक कृतियों में सामाजिक चेतना दो रूपों में व्यक्त होती है। एक में रचनाओं में अनेक प्रकार की चिंताओं का द्वंद्व होता है। ऐसी रचनाओं में सामाजिक यथार्थ की विविधता के साथ।
चेतनाओं की अनेकता जुड़ी होती है। सामाजिक चेतना की अभिव्यक्ति का दूसरा रूप वह है जहाँ एक ही चेतना पूरी रचना की संरचना में व्याप्त होती। ऐसी रचनाओं में एक सामाजिक दृष्टिकोण या विचारधारा से रचना की अर्थवत्ता निर्धारित होती है। lowenthal के मत से उन रचनाओं और रचनाकारों का अधिक महत्व है जिनमें सामाजिक चेतनाओं की अनेकता दिखाई देती है। lowenthal ने साहित्य में सामाजिक चेतना की अभिव्यक्ति के विश्लेषण के लिए विचारधारा की धारणा का उपयोग किया है। lowenthal के अनुसार भौतिकवादी दृष्टि से ही साहित्य की सच्ची व्याख्या हो सकती। सच वे मानते हैं कि सच्ची आलोचना विचारधारा की मीमांसा या विवेचना होती है। मार्क्सवाद में विचारधारा का अर्थ है सामाजिक चेतना का रूप। lowenthal ने लिखा है कि विचारधारा सामाजिक यथार्थ को रहस्य के आवरण से ढकती है, उसको रूपांतरित करती है। अतः पूंजीवादी समाज के अंतर्विरोधों को समझना कठिन हो जाता है। इसका कारण यह है कि प्रत्येक विचारधारा के निर्माण में सामाजिक अंतर्विरोधों को गौरवान्वित या गौरवमंडित करने की प्रवृत्ति होती है। सभी फ्रैंकफर्ट समुदाय के समाजशास्त्री या समाज वैज्ञानिक विचारधारा के गंभीर आलोचक थे। Leo lowenthal भी वैसे ही आलोचक हैं। lowenthal ने रचनाकारों की सामाजिक चेतना, उनकी वर्ग दृष्टि और विचारधारा का भी विवेचन किया है। प्रसिद्ध जर्मन लेखक गेटे या गोइथे पर उनके लेख का उपशीर्षक है बुर्जुआ समर्पण। इसी प्रकार केलर नाम के जर्मन लेखक पर जो उन्होंने निबंध लिखा है, उसका शीर्षक है बुर्जुआ विश्रांत। मेयर्स पर जो निबंध लिखा है, उसका शीर्ष उपशीर्षक है उच्च वर्ग की क्षमा याचना। lowenthal किसी रचनाकार की वर्ग चेतना उसके बयानों में नहीं ढूंढते, वे रचनाओं की संरचनाओं का विश्लेषण करते हुए उपन्यासों तथा नाटकों के चरित्र चित्रण, वस्तु विधान, विषय के चयन आदि में विचारधारा की भूमिका उजागर करते हैं। मेयर्स पर लिखे उनके निबंध में यह पद्धति स्पष्ट रूप से देखी जा सकती है। lowenthal ने रचनाओं के पाठकीय ग्रहण के संदर्भ में भी विचारधारा की क्रियाशीलता का विवेचन किया है। उनका दास्तोवस्की की रचनाओं के पाठकीय ग्रहण का विश्लेषण बहुत चर्चित है और बहुत प्रसिद्ध भी है। lowenthal के चिंतन में रूप और अंतर्वस्तु का संबंध क्या है, यह भी देखना जरूरी है। lowenthal किसी रचना के रूप की अपेक्षा उसकी अंतर्वस्तु के विश्लेषण पर अधिक बल देते हैं। वे पुरानी जर्मन परंपरा के अनुरूप रूप और अंतर्वस्तु के बीच आंतरिक, अनिवार्य और अविभाज्य एकता को स्वीकार करते हैं। जर्मन समाजशास्त्री और दार्शनिक एडोर्नो ने भी कला की अंतर्यामी आलोचना को, अंतर्यामी आलोचना माने इंट्रिंसिक क्रिटिसिज्म को बहुत महत्व दिया था। lowenthal भी अडोर्नो की मान्यता से सहमत है। अपने एक साक्षात्कार में उन्होंने कहा था कि मैंने हमसुन जो हैं ये नॉर्वे के प्रसिद्ध लेखक हैं, तो उन्होंने कहा कि मैंने हमसुन पर लेख में अपनी स्थापना को उनके राजनीतिक बयानों से प्रामाणिक बनाने के बदले उनकी रचना पद्धति और चरित्रों के विश्लेषण का सहारा लिया है। हमसुन और इब्सन पर लिखे मेरे निबंधों में यही पद्धति विशेष रूप से प्रकट हुई है। lowenthal ने रचना के रूप की समग्रता पर कम ध्यान दिया है। उन्होंने शैली तथा भाषा का ही विवेचन ज़्यादा किया है। उनका मानना है कि कभी-कभी लेखक की शैली उसकी सामाजिक चेतना का बोध कराने में अधिक सक्षम होती है। शायद इसीलिए उन्होंने शेक्सपियर और इब्सन के नाटकों के पात्रों की भाषा के सामाजिक अभिप्रायों का विश्लेषण किया है। इसी क्रम में उन्होंने लोकप्रिय पत्रिकाओं में जीवनी नामक अपने चर्चित निबंध में अतिशयोक्तियों के प्रयोग का सामाजिक अर्थ स्पष्ट किया है। साहित्य रूपों के विकास की प्रक्रिया सामाजिक विकास की प्रक्रिया से प्रभावित होती है। इसका विवेचन करते हुए ही साहित्य के समाज शास्त्र का विकास किया जा सकता है। जॉर्ज लुकाच ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक उपन्यास का सिद्धांत में इस परंपरा की नींव डाली थी, जिसका बहुत गहरा असर Leo lowenthal के चिंतन पर है। बाद में इस परंपरा का विकास जिन दो लेखकों ने किया, मतलब जॉर्ज लुकाच की परंपरा का विकास जिन दो लेखकों ने किया, उनमें लूसिए गोल्डमान और lowenthal प्रमुख है। lowenthal ने नाटक, उपन्यास, जीवनी और लोकप्रिय साहित्य के विभिन्न रूपों के विकास को सामाजिक विकास से जोड़कर देखा है। साहित्य समाज से प्रभावित ही नहीं होता। lowenthal मानते हैं कि वह समाज को प्रभावित भी करता है। lowenthal ने साहित्यिक रचनाओं के ग्रहण, बोध और प्रभाव के अध्ययन की पद्धति का विकास किसी भी दूसरे समाजशास्त्री की तुलना में अधिक गंभीर और व्यवस्थित रूप से किया है। एक तरह से वे साहित्य के समाजशास्त्र में कृतियों के ग्रहण।
और पाठकीय प्रभाव के विश्लेषण की पद्धति के प्रवर्तक हैं। यहाँ प्रभाव विश्लेषण के दो पक्ष lowenthal ने इन दोनों पक्षों पर ध्यान दिया है। वे पक्ष हैं, पहला साहित्यिक कृति के अभिग्रहण का या रिसेप्शन का विवेचन, और दूसरा है कृति का पाठक पर प्रभाव की व्याख्या। lowenthal ने यह काम करते हुए एक तो कृति का महत्व प्रकट किया है और दूसरे पाठकों की मानसिकता को भी सामने लाने की कोशिश की है। इसी क्रम में lowenthal ने 1880 से 1920 के बीच जर्मनी में दास्तोवस्की की रचनाओं का जो ग्रहण हुआ, उसका बहुत व्यवस्थित विश्लेषण किया है और उसका बहुत महत्व स्वीकार किया जाता है। मैं अंत में आपसे यह भी चर्चा करना चाहता हूँ कि प्रायः जो साहित्य के समाजशास्त्री या आलोचक होते हैं, या यूरोप में हो या बाहर हो, वो गंभीर साहित्य का ही केवल विश्लेषण करते हैं, जिसे लोकप्रिय साहित्य कहा जाता है, जो बाजार में बड़ी मात्रा में उपलब्ध होता है और जिसके बहुत सारे पाठक होते हैं, उसको ऊंची नाक वाले आलोचक सस्ता, सतही और घटिया साहित्य मानकर उस पर विचार नहीं करते। अब महत्व की बात और ध्यान देने की बात यह है कि मान लीजिए कि एक लोकप्रिय लेखक हैं हिंदी में गुलशन नंदा, उनका एक उपन्यास है झील के पार। जब वो पहली बार छपा था तो उसकी पांच लाख प्रतियां छपी थी। आप कल्पना कीजिए कि हिंदी के महान उपन्यासकार प्रेमचंद की महान कृति गोदान के भी कभी पांच लाख प्रतियां एक बार नहीं छपी। तब सवाल ये है कि पांच लाख लोग जिस किताब को, जिस रचना को पढ़ते हैं, वो रचना उनकी किसी मानसिक जरूरत को पूरी करती है तभी तो पढ़ते हैं। तो इसलिए साहित्य के समाज शास्त्र का यह दायित्व बनता है कि वह लोकप्रिय साहित्य का भी विवेचन करें। यह काम lowenthal ने किया है। लोकप्रिय साहित्य के विश्लेषण और मूल्यांकन की पद्धति के लिए उन्होंने पाँच सुझाव दिए हैं, जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। उन्होंने लोकप्रिय संस्कृति की वस्तुपरक स्थिति का तथ्यात्मक ज्ञान जरूरी माना है, जो अनुभववादी पद्धति से प्राप्त की जा सकती है, किया जा सकता है। दूसरा, लोकप्रिय संस्कृति के तथ्यों को ऐतिहासिक संदर्भ में रखकर देखना जरूरी है। तीसरा, जिस सामाजिक वातावरण में सांस्कृतिक वस्तु मौजूद हो, उसका ज्ञान और संस्कृति को, संस्कृति की वस्तु को ग्रहण करने वाले पाठक समुदाय की मानसिकता का भी बोध जरूरी है। चौथी बात यह है कि लेखक को यह जानकारी होनी चाहिए कि पाठक के लिए साहित्य, लोकप्रिय साहित्य का क्यों महत्वपूर्ण है, पाठक समुदाय की वर्ग स्थिति क्या है, वह उदीयमान वर्ग का है या पतनशील वर्ग का। पांचवी जो बात उन्होंने कही है वो ये है कि सांस्कृतिक स्थिति की व्याख्या के लिए एक व्यवस्थित सैद्धांतिक ढांचा जरूरी है, जिससे संपूर्ण सामाजिक प्रक्रिया के बीच सांस्कृतिक तथ्यों के रूप और अर्थ को समझने में मदद मिलती है। मैं लोकप्रिय साहित्य के बारे में lowenthal की राय को इसलिए भी अधिक महत्वपूर्ण समझता हूँ कि Hindi में भी लोकप्रिय साहित्य के विवेचन विश्लेषण का की कोई परंपरा नहीं है। अंत में मैं यह कहना चाहता हूँ कि साहित्य साहित्य और संस्कृति के बारे में lowenthal का जो दृष्टिकोण है वह यूरोप की ज्ञानोदय की परंपरा से जुड़ा हुआ है और मार्क्सवाद की ओर उनका झुकाव भी है। lowenthal का योगदान साहित्य के समाजशास्त्र और साहित्य के सिद्धांत के प्रसंग में विशेष महत्वपूर्ण है, इसीलिए हमने विस्तार से आपके सामने उसकी चर्चा की।